तीन चार अगस्त की वो प्रलयकारी रात जिस आज भी सिंध नदी के किनारे रह रहे ग्रामीण भुला नहीं पा रहे हैं। उस दिन सिंचाई विभाग के द्वारा मनीखेड़ा डैम के गेट खोलने से सिंध नदी में जलस्तर इतना बढ़ गया कि भिंड दतिया के छह पुल के तेज बहाव में तिनके की तरह वो बह गए। नदी के किनारे बसे कई गांव के लोग अपना सब कुछ गंवा बैठे। इनमें भिंड लाहार क्षेत्र के ग्राम अजनार, पराया, चदौर, गुरीरा, गिरवासा जैसे कई गांव के लोग प्रभावित हुए और ऐसे रसूखदार लोग बेघर हो गए जिन्होंने अपने घर में कभी दरवाजे को किसी को खाली हाथ नहीं जाने दिया। बाढ़ में उनका घर ही नहीं सब कुछ बह गया और लोग टीलों पर बसने पर मजबूर हो गए। आज 18 दिन बाद भी मध्य प्रदेश सरकार राहत के नाम पर सिर्फ 50 किलो गेहूं ही उपलब्ध करा पाई है। वो तो इस समय आसपास के ग्रामीण जनों की मदद पर आश्रित हैं, उनके लिए नियमित खाद्य सामग्री उपलब्ध करा रहे हैं। बड़ी विडंबना यह है कि आज भी ये लोग पूरे परिवार के साथ खुले आसमान के नीचे प्लास्टिक के तिरपाल से बनी थैलियों से बनी झोपड़ियों में रहने को विवश हैं, जहां दिन में तपन और रात में मच्छरों का प्रकोप उन्हें रुलाने पर विवश कर रहा है। मगर बेचारे स्वाभिमान के चलते, अपनी विवशता के चलते मौन चुप्पी साधे हुए हैं। आज रक्षाबंधन के दिन पूर्व मंत्री डॉक्टर गोविंद सिंह इन बाढ़ पीड़ितों के बीच पहुंचे और उन्हें त्योहार मनाने के लिए यथासंभव नगद राशि दी और पाँच पाँच हजार रुपए की राशि विधायक निधि से देने की घोषणा की।